Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूँ एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूँ क्लास फोर्थ की मैथ्स की बुक से chapter 14 smart chart. Smart chart का यह है थर्ड पार्ट। इससे पहले मैंने आपको इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट कंप्लीट करवाया था, जिसमें हमने क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर के क्वेश्चन नंबर 16 तक कंप्लीट कर लिया है। उम्मीद है आपने इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों जरूर देख लिया होगा। अगर आपने इन दोनों में से कोई सी वीडियो मिस कर दी है तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और फर्स्ट कमेंट में दे रखा है, जहां आप क्लिक करके उन क्वेश्चन को कर सकते हैं। अभी हम लोग स्टार्ट करेंगे इसका थर्ड पार्ट, जिसमें आपकी हेडिंग है चपाती चार्ट, और क्वेश्चन नंबर जो होगा आपके 16 के बाद ये क्वेश्चन नंबर 17 ऑनवर्ड हम लोग स्टार्ट करेंगे। तो जैसे आप ये देख रहे हैं हेडिंग है चपाती चार्ट, यानी कि चपाती यानी कि हमारी जो रोटी होती है, यानी कि जो सर्कल होता है, उस सर्कल के अंदर हम लोग जब किसी भी नंबर्स को, इन्फॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करते हैं तो इसे हम चपाती चार्ट बोल देते हैं। जब बड़ी क्लास में जाओगे इसे तो आप इसे पाई चार्ट भी बोलोगे, यानी कि 3 डिफरेंट इन्फॉर्मेशन है तो इस तरह डिस्प्ले कर दिया, 2 डिफरेंट इन्फॉर्मेशन है तो इस तरह डिस्प्ले कर दिया, यानी हमारे पास जो भी इन्फॉर्मेशन होगा उसे हम चपाती चार्ट यानी पाई चार्ट के अंदर हम इसे डिस्प्ले करने वाले हैं। अब एक एक करके देख लेते हैं कि इस पार्ट के अंदर आपके लिए किस टाइप के क्वेश्चन फ्रेम किए जा सकते हैं। जैसे अब जैसे यहाँ पे आपकी एनसीईआरटी बुक के अंदर टॉपिक है all children of a school take part in different club. School के अंदर अलग-अलग क्लब बने हुए होते हैं और हर क्लब के अंदर जो स्टूडेंट्स होते हैं डिफरेंट डिफरेंट एक्टिविटी करते हैं। जैसे आप ये पिक्चर देख रहे हो, इस पिक्चर में दिखाई दे रहा होगा कुछ बच्चे गार्डनिंग कर रहे हैं, कुछ बच्चे, अ, कुछ खेल रहे हैं और कुछ बच्चे कुछ आर्ट एंड क्राफ्ट जैसी कोई एक्टिविटी करने लग रहे हैं। यानी आपको यहाँ पे दिखाई देगा 3 डिफरेंट एक्टिविटी परफॉर्म किया जा रहा है स्टूडेंट के द्वारा, है ना। तो इस बेसिस पे आपके लिए क्वेश्चन भी फ्रेम किए जा सकते हैं। अब जैसे अगर हम क्वेश्चन नंबर 17 की बात करें, जैसे यहाँ पे ये जो पूरा क्वेश्चन है ये पूरा आपका क्वेश्चन नंबर 17 क्वेश्चन है, ठीक है। यानी कि ये यहाँ पे आप लिख सकते हो क्वेश्चन नंबर 17, और उसके अंदर आपसे बोला जा रहा है कि from the picture we can see that, ये जो पिक्चर है इसके हम देख सकते हैं कि पिक्चर में आपको एक चपाती चार्ट यानी पाई चार्ट आपको दे रखा है और इस चपाती चार्ट के अंदर 3 ब्लॉक्स बने हुए हैं। देखो ये जो फर्स्ट ब्लॉक है जो कुछ येलो कलर का है, ठीक है, ये आपको बोला जा रहा है इसमें नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो रिप्रेजेंट करते हैं गेम्स क्लब को, यानी जो गेम क्लब के बच्चे हैं पूरे इस चपाती चार्ट का आधा पोर्शन यानी हाफ पोर्शन है। उसके बाद नेक्स्ट है आपके पास गार्डन क्लब, यानी जो गार्डनिंग एक्टिविटी करते हैं, प्लांट वगैरह लगाते हैं, वो स्टूडेंट कितने हैं आप अगर देखो तो ये 1/4 हो गया इस पूरे सर्कल का, है ना। तो ये बच्चे क्या करते हैं, गार्डनिंग एक्टिविटी करते हैं। इसके अलावा जो ड्राइंग क्लब है उसमें भी कुछ स्टूडेंट है और वो भी क्या है 1/4 है, यानी इस पूरे के सर्कल को और 4 पार्ट में अगर मैं डिवाइड करूं तो ये आपका 1/4 पार्ट आ जाएगा और ये क्या होगा 1/4 पार्ट ये वाला भी हो जाएगा और ये वाला जो पोर्शन है आपका ये 1/2 पार्ट होगा। यानी अगर आप ध्यान से देखो इस पूरे सर्कल को 3 पार्ट्स में डिवाइड किया गया। पहले हाफ पार्ट जो है वो गेम्स क्लब का है, सेकंड 1/4 पार्ट जो आपको अगर देखोगे ये गार्डन क्लब का है, यानी जिसमें गार्डनिंग एक्टिविटी हो रही है, और थर्ड आपका क्या है ड्राइंग एक्टिविटी, जिसे ना आर्ट एंड क्राफ्ट की एक्टिविटी आप देख रहे थे अभी पिक्चर में। अब यहाँ आपसे बोला जा रहा है कि from the picture we can see that, uh, first information जो आपको मेंशन है कि half of the children in the class take part in games club, यानी इस क्लास के अंदर जितने भी स्टूडेंट है उसका अगर हाफ कर दे तो वो गेम्स क्लब के मेंबर हो गए। One fourth of the student are member of garden club, यानी कि गार्डन क्लब जो है उसमें क्या है, वन फोर्थ स्टूडेंट इसके अंदर कवर हो रहे हैं। The drawing club has one fourth of the children of the class, यानी क्लास के अंदर जितने भी स्टूडेंट्स हैं, जितने भी चिल्ड्रन हैं, उसका वन फोर्थ जो है वो कौन से क्लब में है, ड्राइंग क्लब के अंदर है। तो वही इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे क्वेश्चन में भी लिख के दे दिया गया है और ये ड्राइंग भी डिस्प्ले कर दिया गया है। और यहाँ आपसे बोला जा रहा है the chapati chart show the number of of children in different clubs, different different club में कितने बच्चे, इसकी इंफॉर्मेशन है। और ये कुछ क्वेश्चन में आपसे जो कैलकुलेट करने के लिए बोला जा रहा है वो ये बोला जा रहा है कि if there are 200 students in the school, look at the above chapati chart and tell the number of member in each club. यानी आपको ये बोला जा रहा है कि अगर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट कितने हैं यहाँ पे 200 है, ठीक है, यानी कि इस सर्कल के अंदर, यानी इस चपाती चार्ट के अंदर टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात करें वो कितने 200 है। और आपसे फर्स्ट यानी इसका जो क्वेश्चन नंबर 17 का जो फर्स्ट पार्ट है इसमें आपसे बोला जा रहा है the club, the games club has dash member, यानी हमें क्या करना है कि number of student in games club ये हमें फाइंड आउट करना है। और वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये जो वन बाई टू है यानी कि इसका हाफ कर देंगे, यानी कि टू, टू हंड्रेड को अगर टू से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा। यानी मैंने यहाँ पे क्या करना, हाफ कर रहा हूँ। तो आप ये करो इसे सोल्यूशन में, यानी कि क्वेश्चन लिखने के बाद जब आप सोल्यूशन लिखेंगे, सोल्यूशन में आप क्या करेंगे, इस डिवीजन को करके दिखाएंगे, ठीक है। यानी कि यहाँ पे आप 200 लिख लोगे और ये टू वन जा टू से आपने सॉल्व कर दिया, ये जो जीरो जीरो ये आपने यहाँ शिफ्ट कर दिया, यानी आपके पास आंसर कितना आ गया, तो आपको हो गया 100 मेंबर्स आ गए, ठीक है। तो फर्स्ट वाले को आपने सॉल्व किया, सॉल्व कैसे किया आपने, तो मैंने यहाँ थोड़ा सा दोबारा लिख देते हैं कि हम 200 को यानी नंबर ऑफ स्टूडेंट को डिवाइड करेंगे 2 से और हमारे पास रिजल्ट क्या आया, 100 आया। तो मैंने इस 100 को फिल इन द ब्लैंक, जो ब्लैंक है इस ब्लैंक में फिल कर दिया। देखो ये डिवीजन करके भी दिखाना है और इस तरह से आपको लिखना भी है इसके सोल्यूशन में, ठीक है। अच्छा, उसके बाद देखो इसका सेकंड पार्ट यानी B part, the garden club has dash member, कि जो गार्डन क्लब है उसके मेंबर्स हमें कैलकुलेट करने हैं। तो गार्डन क्लब में क्या बोला गया आपको कि वन फोर्थ स्टूडेंट होने चाहिए, यानी इसके अंदर हम क्या करेंगे कि जो 200 टोटल स्टूडेंट है इसे वन फोर्थ यानी कि 4 से डिवाइड करेंगे इसे। और जब आप 200 को 200 को 4 से डिवाइड करोगे, यानी कुछ इस तरह से करोगे कि 4 5 जा 20 हो जाएगा, ठीक है। ये आपने माइनस किया, सॉल्व हो गया। ये जीरो जो ये आ रहा है आप ये इससे आप इधर शिफ्ट कर लोगे तो आपके पास क्या आएगा, 50 आएगा। तो इस 50 जो आपका आंसर आ रहा है इस आंसर को यहाँ शिफ्ट कर दोगे, आपके पास जो इसका आंसर आ जाएगा। It means ये हुआ कि गार्डन क्लब के अंदर जो नंबर ऑफ मेंबर्स की अगर बात करें वो क्या आया, 50 आ गया। और थर्ड जो है सी पार्ट देखो, इसके नीचे सी पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि ड्राइंग क्लब के जो मेंबर हैं ये आप बताइए, ठीक है, ये वाला पोर्शन। और यहाँ आपसे बोला जाए there are dash member in drawing club, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, 200 को डिवाइड करेंगे ड्राइंग क्लब के मेंबर्स के से, वो क्या है वन फोर्थ। वन फोर्थ का मतलब होता है कि हमें 4 से डिवाइड करना होगा। तो जैसे आपने बी पार्ट में 200 को 4 से डिवाइड किया है, अगेन आपको कैलकुलेशन करके दिखाना होगा, यानी इस डिवीजन को रिपीट करना होगा आपको कि 200 को डिवाइड करोगे 4 से तो आपके पास क्या आ जाएगा, 50 आ जाएगा। ठीक है, तो ये एक बार रिपीट करके दिखा देना और जो भी आपका आंसर आएगा, यानी आंसर क्या आएगा आपका 50 आएगा। इस 50 को यहाँ पे निकाल के जो आएगा आंसर इसे लिख दोगे। तो इस तरह से आपका ये क्वेश्चन नंबर 17 क्लियर हो गया होगा आपको कि किस तरह से इसे करना है। तो पहले तो क्वेश्चन नोट करोगे, चपाती चार्ट को ड्रॉ करोगे और one by one A, B और सी पार्ट जो है इसे आप सॉल्व कर लोगे। ठीक है, तो वीडियो मुझे मैं जो मैंने एक्सप्लेनेशन दिया आपको क्वेश्चन को, अगर समझ में आ रही है आपको तो इसे फटाफट वीडियो को लाइक करके मुझे बताओ कि हाँ सर मुझे ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। उसके बाद नेक्स्ट आपका जो टॉपिक है वो है getting wet in the rain. ठीक है, और इसके अंदर आपका जो होगा क्वेश्चन नंबर 18 हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 18, पहले एक बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं, क्वेश्चन में है क्या और उसके अकॉर्डिंग से सॉल्व करेंगे। Who like to get wet in the rain, a child made this chapati chart after asking his friend. कुछ दोस्तों ने क्या किया, यानी जिस तरह से आपके फ्रेंड्स हैं इसी तरह कुछ दोस्तों ने डिसाइड किया कि ये जानने की कोशिश करें कि कितने ऐसे फ्रेंड्स हैं उनके जो कि जब रेन आता है यानी बारिश आती है उसमें वो गीला होना यानी बारिश में नहाना पसंद करते हैं। उसका इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया, यानी कि आप ये कह सकते हो कि दो, दोज, हाँ, आप ये बोल सकते हो those who like to get wet in the rain, यानी कि रेन के अंदर, बारिश के अंदर जो भीगना पसंद करते हैं, पहले तो उसका इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया। उसके बाद सेकंड इंफॉर्मेशन कलेक्ट किया उन्होंने, those who do not like to get wet in the rain, कि कुछ ऐसे भी फ्रेंड होते हैं जो कि बारिश में गीला होना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं। ठीक है, तो जब उसने दोनों इंफॉर्मेशन कलेक्ट करी तो उसने एक चपाती चार्ट ड्रॉ कर लिया और उसने ये देखा कि 1/4 जो पार्ट है, ठीक है, 1/4 जो उसके फ्रेंड है वो बारिश के अंदर नहाना पसंद नहीं करते हैं, और 3/4 वाला जो पोर्शन है, ठीक है, 3/4 वाला जो पोर्शन बन के आ रहा है वो ऐसे फ्रेंड हैं जो कि बारिश में नहाना पसंद करते हैं। जैसे आप पिक्चर देख रहे हो, कई फ्रेंड आपके ऐसे होंगे जो जिनको बारिश में भीगना पसंद है, ठीक है, यानी वो 3/4 हो गया। और 1/4 कैसे हैं जो बारिश में भीगना पसंद नहीं करते। इस बेसिस पे आपके लिए 18 क्वेश्चन के अंदर ये फर्स्ट पार्ट है और ये इसका सेकंड पार्ट है। ठीक है, करना कैसे है एक बार देख लेते हैं। इसमें आपको बोला जा रहा है सीधा चपाती चार्ट एंड टेल, कि आप इस चपाती चार्ट को देखो और बताओ how many children like to get wet in the rain. अब देखो जो फर्स्ट है इसके अंदर बोला जा रहा है कि बारिश में जिनको भीगना पसंद है उनके बारे में बताओ। तो भीगना पसंद वाला ये हुआ कि ये क्या है 3/4, यानी कि 3/4 वाला जो पोर्शन है वो ऐसा पोर्शन है नंबर ऑफ स्टूडेंट का जिनको भीगना पसंद है। तो देखते हैं हमारे पास ऑप्शन में है ऐसा आंसर क्या। पहले आपको बोला जा रहा है हाफ, हाफ तो देखो नहीं है। सेकंड आपसे बोला जा रहा है 1/4, 1/4 भी आंसर नहीं होगा हमारा। तो हमारा आंसर क्या होगा, 3/4 होगा। यानी कि आपको क्या करना है, इस क्वेश्चन को नोट करना है और इस पर टिक लगा देना है 3/4 वाले ऑप्शन के ऊपर।
अब उसके बाद है सेकंड क्वेश्चन, इसका सेकंड 18 का सेकंड पार्ट, जिसमें आपको पूछा जा रहा है how many children do not like to get wet in the rain, यानी कि इसके अंदर क्या है do not like, जिनको यानी कि गीला होना पसंद नहीं है, और ऐसे कितने हैं वन फोर्थ है, ठीक है। अब देख लेते हैं ऑप्शन में हमारे पास इस तरह का आंसर है क्या। फर्स्ट बोला जा रहा है हाफ, हाफ तो नहीं है भाई, ये कितना है वन फोर्थ है, और सेकंड आपसे बोला जा रहा है वन फोर्थ, लो हमारा आंसर मिल गया। तो हम क्या करेंगे, क्वेश्चन को नोट करने के बाद इस तरह से टिक लगा लेंगे, ठीक है। थ्री फोर्थ तो हमारा आंसर है ही नहीं, क्योंकि थ्री फोर्थ तो कैसे बच्चे हैं जिनको भीगना पसंद है, बट यहाँ पे आपसे क्या बोला गया कि do not like to get wet, तो वो क्या है वन फोर्थ है। तो इस तरह से आप ये क्वेश्चन नंबर 18 को कंप्लीट कर सकते हैं। क्वेश्चन को पूरा नोट करना है आपको, और ये जो डायग्राम है यानी चपाती चार्ट भी आप ड्रॉ करेंगे, ठीक है, और उसके बाद ये फर्स्ट और सेकंड पार्ट लिख करके इसका आंसर आप नोट कर लेंगे, ठीक है। तो I hope आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा इस क्वेश्चन में हमें करना क्या है। इजी क्वेश्चन है, ज्यादा टफ नहीं है भाई, है ना। चलो अब इसके बाद आगे आपको फर्दर इसी में बोला जा रहा है if the number of children in the class is 28, ठीक है, यानी कि अब ये क्वेश्चन नंबर 19 आपका हो जाएगा, जिसमें आपको बोला जा रहा है कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात करें, है ना, नंबर ऑफ स्टूडेंट इन क्लास, यानी कि टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात करें वो क्लास में कितने 28 है, ठीक है। Then tell the number of children, फिर आपको बताना है कि नंबर ऑफ चिल्ड्रन फर्स्ट, यानी इसका ए पार्ट में आपसे बोला जा रहा है कि who like to get wet in the rain, जिनको बारिश में भीगना पसंद है। देखो टोटल कितना आपके पास 28 है, तो हम क्या करेंगे इस क्वेश्चन को नोट करेंगे, और नोट करने के इसके सोल्यूशन में हम क्या करेंगे, इसे कैलकुलेट करने के लिए हम इस 28 को, ठीक है, 28 का हम क्या करेंगे थ्री बाई फोर कर लेंगे। अब कहोगे सर ये थ्री बाई फोर कैसे आया, तो जैसे देखो प्रीवियस क्वेश्चन के अंदर जो आपके पास इंफॉर्मेशन थी कि थ्री बाई फोर ऐसे हैं जिनको बारिश में भीगना पसंद है, तो मैं क्या करूंगा इसमें थ्री बाई फोर करूंगा, यानी थ्री से मल्टीप्लाई करूंगा, फोर से डिवाइड करूंगा। ऐसा करते हैं पहले फोर से डिवाइड कर लेते हैं, तो फोर वन जा फोर, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट आ गया, यानी आप ये कह सकते हो कि सेवन मल्टीप्लाई बाय थ्री आ जाएगा। तो यहाँ पे ये जो ब्लैंक स्पेस बना होगा यहीं पे ये सारी कैलकुलेशन आपको करके दिखानी होगी, और यहाँ आप लिख सकते हो कि ट्वेंटी एट, ठीक है, इस ट्वेंटी एट को हमने क्या किया थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर से डिवाइड करेंगे, और थ्री से जब आप की जगह हमने पहले फोर से डिवाइड किया, फोर वन जा फोर और फोर सेवन जा ट्वेंटी एट आया, यानी कि आप ये कह सकते हो सेवन मल्टीप्लाई बाय थ्री हो गया। और जब आपने इसको सॉल्व किया तो आपके पास नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात करें जिनको भीगना पसंद है वो कितना आ गया ट्वेंटी वन आ गया, ठीक है। अच्छा अब इसका सेकंड पार्ट यानी बी पार्ट देख लेते हैं कि बी पार्ट में हमें क्या बोला जा रहा है। तो बी पार्ट में अगर आप देखोगे ध्यान से तो बी पार्ट में आपको बोला जा रहा है इस वाले पार्ट के अंदर कि पहले इसमें पढ़ लेते हैं क्वेश्चन में, do not like to to get wet in the rain, यानी कि कौन से ऐसे हैं जिनको बारिश में भीगना बिल्कुल भी पसंद नहीं है, यानी इस वाले बी पार्ट की मैं बात कर रहा हूँ, ठीक है। ये क्या है do not like to get wet, ठीक है। और इसका अगर प्रीवियस पार्ट में अगर देखें क्वेश्चन में देखें तो वो क्या था वन बाई फोर था। अब टोटल स्टूडेंट कितने हैं, तो टोटल है हमारे पास है ट्वेंटी एट है। तो इसके सोल्यूशन में हम क्या करेंगे, इसको कैलकुलेट करने के लिए पहले सोल्यूशन लिख लेंगे और ट्वेंटी एट को हम लोग क्या करेंगे, वन बाई फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, वन से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड। तो जब आप फोर से डिवाइड करते हो उसे तो ये क्या आता है, सेवन आता है, यानी कि सेवन मल्टीप्लाई बाय वन हुआ और इसका आंसर क्या आ गया, सेवन। यानी कि सेवन ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनको बारिश में भीगना बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ठीक है, ये तो वो वाले हो गए। और फर्स्ट वाले में क्या वो आपने कैलकुलेट किया, जिनको भीगना पसंद है, यानी कि फर्स्ट पार्ट में आपने कैलकुलेट करा 21 स्टूडेंट या चिल्ड्रन ऐसे हैं जिनको भीगना पसंद है और सेवन ऐसे हैं जिनको बारिश में भीगना वगैरह बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो I hope आपको ये 19 क्वेश्चन अच्छे से क्लियर हो गया होगा। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है आपका टी, कॉफी और मिल्क। ठीक है, ये हेडिंग है आपका और इसके अंदर है आपके लिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है। एक बार क्वेश्चन को पढ़ते हैं, समझते हैं इस क्वेश्चन में है क्या, उसके अकॉर्डिंग हम लोग सॉल्व करेंगे। Some, some children were asked which of these they like most, tea, coffee और मिल्क। कि कुछ बच्चों से पूछा गया कि भी उन्हें चाय पीना पसंद है या कॉफी पीना पसंद है या मिल्क पीना यानी दूध पीना पसंद है, इसके बारे में पूछा गया। तो हमारे पास ये इंफॉर्मेशन आई कि the, the drink they like, यानी कि ड्रिंक जो भी वो पसंद करते हैं, यानी दूध पीना पसंद करते हैं, कॉफी पीना पसंद करते हैं या चाय पीना पसंद करते हैं। तो ऐसे नंबर ऑफ स्टूडेंट की इंफॉर्मेशन हमारे सामने आ गई टेबल की फॉर्म में। ठीक है, ट्वेंटी ऐसे हैं जिनको दूध पसंद है, ठीक है, और उसके बाद टेन ऐसे हैं जिनको कॉफी पसंद है और टेन ऐसे हैं जिनको चाय पीना पसंद है। तो सबसे पहला काम यानी सोल्यूशन के अंदर सबसे पहला काम आपसे बोला गया कि आप टोटल स्टूडेंट कितने हैं ये कैलकुलेट कर लीजिए। तो इसे प्लस कर लोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, है ना। तो ये आप बहुत इजीली निकाल दोगे प्लस करके कि twenty plus ten plus ten यानी फोर्टी आ गया। ठीक है, लेकिन क्वेश्चन यहीं तक नहीं है, आगे भी है। आगे क्या है पढ़ते हैं। तो फर्दर आपसे बोला जा रहा है इसके अंदर, यानी इस क्वेश्चन को अगर आगे फर्दर हम एक्सटेंड करें इसके अंदर, तो यहाँ करने के बाद ये आपका इसका फर्स्ट पार्ट है और ये आपका इसका सेकंड पार्ट है। ठीक है, तो यहाँ बोला जा रहा है find out from the table. ये जो टेबल था इस टेबल की इंफॉर्मेशन से आपको कैलकुलेट करना है कि children who like milk are one by two और one by four of total children. यानी आपको बताना है कि जो नंबर ऑफ स्टूडेंट जो दूध पीना पसंद करते हैं, मिल्क पीना पसंद करते हैं, उनकी इंफॉर्मेशन पूछा गया, क्या ये वन बाई टू है या फिर वन बाई फोर है, हमें ये चेक करके बताना है। ठीक है, तो हम लोग क्या करते हैं, पहले नंबर ऑफ स्टूडेंट जो मिल्क पसंद करते हैं इसका पोर्शन कैलकुलेट करते हैं। यानी इस एक क्वेश्चन को नोट करोगे और नोट करने के बाद सोल्यूशन में आपने क्या करना है कि जो मिल्क वाला जो पोर्शन है, ठीक है, मिल्क वाला पोर्शन एक बार देख लेते हैं, यानी कि मिल्क दूध पीने वाले बच्चे कितने हैं, ट्वेंटी है, और टोटल जो हमारे पास है वो कितना है, फोर्टी। यानी कि हम क्या करेंगे, मिल्क वाले बच्चे का जो संख्या है, नंबर्स हैं ट्वेंटी, उसे हम फोर्टी से डिवाइड करके अपना पोर्शन निकाल लेंगे। यानी कि मैं यहाँ पे क्या करूंगा कि फोर्टी ट्वेंटी डिवाइड बाय फोर्टी करूंगा ताकि मेरे पास एक फ्रैक्शन आ जाए। तो जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो आपके पास क्या बचा, टू बाई फोर बचा। और इसको सिंप्लीफाई करोगे, टू वन जा टू और टू टू जा फोर, यानी कि वन बाई टू आ गया। ठीक है, यानी कि आप ये कह सकते हो इसका आंसर हमारा क्या होगा, वन बाय टू हो जाएगा। यानी ये वाला करेक्ट है और ये वाला रॉन्ग हो गया बस। लेकिन हाँ, इस क्वेश्चन को करते टाइम ये कैलकुलेशन करके दिखा देना ताकि आपको ये पूरे मार्क्स मिल जाए। उसके बाद नेक्स्ट है आपका B part, children who like coffee are one by two और one by four of the total children. यानी फर्स्ट वाले में आप मिल्क से रिलेटेड आपने कैलकुलेशन करी थी, सेकंड में आपके पास क्या है, कॉफी से रिलेटेड कैलकुलेशन आपको करना है और आपसे बोला गया कि ये वन बाय टू है या वन बाय फोर है, ये आपको बताना है। ठीक है, तो जैसे आपने फर्स्ट पार्ट किया था, अगेन आपको सेकंड पार्ट में भी कुछ इस टाइप का ही काम करना है। तो पहले आप सोल्यूशन लिख लोगे, उसके बाद कॉफी पीने वाले बच्चों की जो नंबर है वो देख लेते हैं, वो कितना है आपके पास, टेन है और टोटल कितना है, फोर्टी है। यानी कि आप यहाँ पे क्या करोगे, टेन डिवाइड बाई फोर्टी कर लोगे। ठीक है, टेन डिवाइड बाई फोर्टी करोगे तो यहाँ पे क्या हुआ, जीरो जीरो कैंसिल हो गया, तो आपके पास आंसर क्या बचा, वन बाई फोर बचा। It means ये हुआ कि हमारा जो आंसर आ गया ये वाला हमारा करेक्ट आंसर है। ठीक है, वन बाई टू तो इसका आंसर हो ही नहीं सकता, इसका आंसर क्या है, वन बाई फोर हो गया। ठीक है, तो इस तरह से आप टिक लगा लोगे और नीचे आंसर निकाल लोगे। और हाँ, ये जो कैलकुलेशन आपने करी ना, ये जीरो कट करके, ये जरूर करके दिखा देना ताकि आपको पूरे मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, तो इस तरह से आपका ये जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, ये आपका कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का आपका, ये क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन क्या है, एक बार पढ़ लेते हैं और फिर इसे भी सॉल्व कर लेंगे। कि so the so the liking for tea, coffee और milk in a chapati chart. यानी इस क्वेश्चन के अंदर हमें क्या करना है, एक चपाती चार्ट ड्रॉ करना है और चपाती चार्ट के अंदर हमें तीन चीजें डिस्प्ले करना है। हमें नंबर ऑफ स्टूडेंट जो चाय पीना पसंद करते हैं उनकी इंफॉर्मेशन, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो मिल्क पीना पसंद करते हैं उनकी इंफॉर्मेशन, और नंबर ऑफ स्टूडेंट जो कॉफी पीना पसंद करते हैं, इन सब की इंफॉर्मेशन हमें क्या करना है, डिस्प्ले करना है चपाती चार्ट के अंदर। तो पहले आप क्या करो, इस क्वेश्चन को नोट कर लो और नोट करने के बाद आप पेंसिल की हेल्प से एक सर्कल ड्रॉ कर लो। ठीक है, अब जैसे इस क्वेश्चन से पहले जो आपके पास इंफॉर्मेशन है कि टोटल स्टूडेंट आपके पास कितने, तो आप बोलोगे सर इसमें फोर्टी है टोटल हमारे पास। ठीक है, और मिल्क वाला जो पोर्शन है वो कितना आ गया, वन बाय टू आया था। कॉफी का कितना आया था, वन बाय फोर आया था। ठीक है, और टी का कितना आएगा, तो हम क्या करेंगे, टेन डिवाइड बाई फोर्टी करेंगे तो ये भी क्या आएगा हमारे पास, वन बाई फोर आ जाएगा। यानी हम क्या करेंगे, सर्कल का हाफ पार्ट तो मिल्क दिखाएंगे, डिस्प्ले करेंगे, वन फोर्थ पार्ट में हम कॉफी डिस्प्ले करेंगे और वन बाई फोर पार्ट में हम टी डिस्प्ले करेंगे। ठीक है, तो इस क्वेश्चन को आप इस तरह सॉल्व कर सकते हो कि पहले आप सोल्यूशन लिखोगे, एक चपाती चार्ट ड्रॉ करोगे और ये जो हाफ पार्ट है यानी वन बाई टू पार्ट है, ये आपका क्या होगा कि चिल्ड्रन who like milk है। ठीक है, मिल्क पसंद करने वाले कितने बच्चे हैं आपके पास, वो हाफ है। चाहो तो आप ब्रैकेट में नंबर भी लिख सकते हो ट्वेंटी।
ठीक है, कि ये 40 टोटल थे उसमें से 20 है। उसके बाद नेक्स्ट आपने क्या लिखा है, लिखे लिखना है आपको कि इसका 1/4 कर देना है और यहाँ पे लिख दोगे कि चिल्ड्रन हु लाइक टी, टी वाले कितने, 10 डिवाइड बाय 40 है हमारे पास, ठीक है। अच्छा, उसके बाद कॉफी की बात करें तो ये भी क्या है, 1/4 है, 1/4 हमारा टी है और 1/4 ही हमारे पास क्या है, कॉफी है, ठीक है। तो आप इस चीज को यहाँ पे बहुत इजीली मेंशन कर सकते हो कि भाई टी वाले कितने हैं, कॉफी वाले कितने हैं, है ना। तो ये जैसे यहाँ पे मैंने 1/4, अ, टी के लिए लिखा है, एज इट इज सेम आप क्या कर सकते हो, कॉफी के अलावा यहाँ पे टी के लिए भी इस तरह, यहाँ जैसे आपने टी के लिखा है यहाँ भी आप 1/4 लिख सकते हो। और यहाँ भी ब्रैकेट में आप क्या करोगे कि जो ये इन्फॉर्मेशन आपके पास है 1/4 वो आप यहाँ पे मेंशन कर दोगे और हेडिंग डाल दोगे the chapati chart of children liking tea, coffee और मिल्क इज गिवन बिलो, और ये सर्कल ड्रॉ करके आप ये पूरा काम कंप्लीट कर सकते हो। तो इस तरह से आपका ये चैप्टर 14 जो है स्मार्ट चार्ट का ये कंप्लीट हो गया। और साथ के साथ आपका जो चैप्टर 1 से लेकर के भाई चैप्टर 14 तक की सारी वीडियो मैंने आपके लिए अपलोड कर दी है अब, यानी कि आपका भी ये मैथ्स का सिलेबस क्लास 4 का कंप्लीट हो गया है। और हाँ भाई, अब आप आसानी से अपने एग्जाम की प्रिपरेशन कर सकते हैं। सारी वीडियो आपके FRIENDS@PREPARATION चैनल पे ऑलरेडी अपलोडेड है। और हाँ, क्लास फिफ्थ की, जब आप क्लास फिफ्थ में जाओगे अब तो उसके लिए भी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना रखा है चैप्टर 1 से 14 तक, तो वो भी आप इस चैनल पर देख सकते हो। वीडियो को लाइक करना ताकि मुझे पता लगे कि हाँ भाई आपको ये वीडियो पसंद आ रही है। और चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन और प्रेस करो ताकि हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आप रिसीव कर सको, ठीक है। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में शेयर जरूर करना, अपने क्लासमेट जो भी आपके हैं उनके साथ। और आप मुझे फॉलो कर सकते हो Instagram पर, मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, जहां आप मुझे फॉलो करने के बाद मैसेज करके भी अपने डाउट्स वगैरह मुझसे डायरेक्टली पूछ सकते हो। अगर आपको नोटिफिकेशन रिसीव नहीं होती कि कब मैं वीडियो अपलोड करता हूं, तो आप मेरा Telegram Group है मेरा, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में और कमेंट में दे रखा है, उस पर क्लिक करके भी आप मुझे मेरे से कनेक्ट हो सकते हो, ठीक है। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Thanks For Watching, bye bye.